हलो एव्रिवर्ण सो हुन तक दा थो नू सारा नू पता ही लग गया होगा कि PPSC ने नाप ते सिल्दार अकाउंटेंट ते फंक्शनल मैंनेज़दा जड़ा एक्जाम है वो पोस्पोन कारता सो एक शौकिंग जड़ा नोटिस है वो काली PPSC दी साइट ते अप्लोड होया सी थोड़े लग भी है शौकिंग होगा ते मेरे लग भी सिगा सो एक नोटिस तो बाद बहुत सारे स्टूडेंट से जड़ी मोटिवेशन है एक्जाम दी त्यारी करन दियो बिल्कुल डाउन हो चुकी है सो आज दी वीडियो दे विच आप एही डिसकस करांगे कि हुन तो नो की करना चाहिए दे कि वे तुसे अपने अपनो मोटिवेटेड राख साग दे एक्जाम दी त्यारी करन दे लई दिस इस साक्षिय अगरवाल आई वेलकम यौलान मेहिंती बच्चे सो ए नोटिस तो बाद अलागलाग स्टूडेंट से माइन दे विच अलागलाग थौट्स हारे हुनगे ओ स्टूडेंट्स जिनना ने वदिया त्यारी किती होई सी उन्होंनों निराशा हो रही होगी कि क्यों पेपर पोस्पन हो गया वाश पेपर हो जन्दा असी अच्छा परफॉर्म कर के आंदे ते पेपर नू क्रैक कर दे सेकिंड थौट ए आ रहे होगा स्टूडेंट्स दे माइन दे विच कि वदिया मेनू मौका मिल गया आज तो ही में पड़ आई शुरू करूंगा ते नाप तस्वीलदार दा एक्जाम है जड़ा हो क्रैक करूंगा ओ खुश हो रहे होंगा इटिमेटली क्यों नानों हो ताइम मिल गया पेपर दी त्यारी करन दे लगी बट कई स्टुडेंट्स ऐसे भी ने ओ ए सोच देने कि PPSC ने पेपर कंड़क्ट ही नी करना सो क्यों पढ़ना है मिल अपना टाइम वेस्ट का रहे हैं आपा सो हुन एक एक कार के आप ए सारी चीजा दे उपर फोकस करांगे देखो सब तो पहला ओ स्टुडेंट्स ही में गाल करना चारनी है जेड़े ए सोच दे हैं कि PPSC ने पेपर ही नी कंड़क्ट करना देखो हुन ही PPSC ने दो एक्जाम्स है जेड़े ओ कंड़क्ट किते सीगे प्रिंसिपल दा फैब्दे भीच होया ते इक अपने को एनलिस दा एक्जाम होया सीगा ओ भी जड़ा रिसेंट संडे नू सीगा ठीक है तो अपा ए नी कहा सार दे कि PPSC ने उन एक्जाम्स कंड़क्ट ने करने कंड़क्ट होनगे जरूर होनगे बट थोड़ा हुन टाइम लागस हार दे है ओके लोड़ा हीनु कइस चारल करें लेक्डा करें सटुडिएट ने कयसा ने के अच्छी त्यारी कीते सीग पेपर के लिएक कंड़क्ट हो रहा ठीक है, so यह जोड़ी स्टड़ी जर्णी है, यह एक थोड़ी अलागतों जर्णी हुंदी है, यह दे विच भी अपने डाउन आंदे रहने हैं, कई बार है हुंदे कि आपा बहुत त्यारी करके जाने हैं, किसे एक्जाम दे विच ते अपना एक्जाम क्रैक नहीं हुंदा आपा निराश हो जाने हैं, बट अपनी राशा थोड़ी दे लिए रनदी है, फिर आपा फिर अपने आपने आपनों मोटिवेट कर दे किसे तरिके दे नाल, ते फिर पढ़ान लाग जाने हैं, अगले एक्जाम दे लई, ठीक है, so हुन जड़े नाप तसील दा एक्जाम ह आपने आपनों मोटिवेट कार साख देूं पढ़ान दे लागी, तेखो एमें तरक या कोई श्टूड़ेंट न ही होना जिए सारे सबजेट्स टिप्स थे होनगे, जुनू रीजनिंग दा सारा कुछ हनदा है, मैट्स दा सारा कुछ हनदा है, करन्ट अफिर दा सारा ठीक है या फिर जेडे एक्ट सुन देया है ठीक है ता most of the students I think 90% students चेड़े ने उन्होंने उट पिक्स छड़े हुंदेया कि ओधो करांगे जोदो साथ को टाइम होया ठीक है तो हुन जेड़े थो उन्हों टाइम मिल रहे है पेपर नूँ पोस्पोन हो गया या पेपर जोदो भी कंड़क्ट होगा ओधो तक दा सो हुन तुसी की कार साख देयों एकता तुसी जेड़े topics छड़ेने उन्हों पर फोकस करके उन्हों तियार कार साख देयों ताके कुछ भी थोड़ा बचे ना ठीक है, सेकिंड उन तुसी कीकार साग देऊ, अपनी रिवीजन देऊ पर ते आंदो, विकाज जदो भी अपना पढ़ने हैं, सलेबस बहुत वास्ट है, कितना किते अपने रिवीजन दे विच भी चूप कार दने हैं, ठीक है, सो दीमोटिवेट हों दी बजाए, अपनी रि पर दोंगे, कि हजे भी केड़े-केड़े ऐसे सब्जेक्ट्स हैं, जिड़े थोड़े वीक ने, केड़े-केड़े ऐसे एरियाज हैं, जिदे उपर थो नो वर्क करन दी ज़रुरत है, ना अब तसील दा दी टैस सीरीज, फंक्शनल मैनेजर दी टैस सीरीज अवेलेबल है सो तुसी ओधिया डिटेल्स ले साग देओ, फ्लैश हो रही होन गया, ठीक है, सो तुसी वो सॉल्फ कर साग देओ, ओके, सो बाकी होड़ थो डिकॉल की ऑप्शन है, तुसी पीपीएसी दे, प्रिविएस येर कोशन्स नो सॉल्फ कर साग देओ, ऐसे बहुत काट ठीक है, एवन तुसी उपीएसी दे, प्रिविएस येर पेपर्स नो भी सॉल्फ कर साग देओ, अगर तुसी ए दो चीज़ां कर देओ, ठीक है, इनल अल्टीमेटली तुन बेनेफिटी मिलूगा, विकॉस पीपीएसी दे कोशन्स भी ते नाल, पीपीएसी दे कोशन्स भ तुसी उनु अच्छे तरीके नाल, ए सब चीज़ा दे भीच यूटीलाइस करो, तो उनु खोर बेनेफिट मिलूगा, खोर साग दे पेपर्स थोड़े तो हजे भी कितना किते चूक हो जन्दी, तो तुसी ए चीज़ा करके अपनी चूक नु ठीक कार साग देओ, तो अप पेपर देना है, होर भी बहुत सारे एक्जाम्स फ्यूचर दे भीच तुसी देने होंगे, होर भी काफी सारे एक्जाम्स आंगे, सो उन्ना बारे सोच के ही, तुसी अपने आपनो दुबारा मोटीवेट करो, अच्छे तरीके नाल पढ़ना शुरू करो, आज एड़ी थो कि चल बदी है, ए स्टुडेंट्स बचारे थोड़े जे दूखी सीगे कि क्यों पेपर कैंसल हो गया, ठीक है, ए स्टुडेंट्स ने जड़े कि बहुत खुश हो रहे होंगे, कि चलो बदी है पेपर कैंसल हो गया, ठीक है, हुन हो टाइम मेल गया पेपर दी त्यारी करन हुन इनना नो की करना चाहिए देखो ए स्टुडेंट्स नो भी एमे नी हैगा कि खुश होई जाओ हमेशा जोदो भी पेपर आना हुंद है अपन हमेशा ही लगद है कि आज जो तो त्यारी करांगे शुरू कई वर अपने नल की हुंद है कि आपा एक दिन बहुत मोटिवेट हुने है कि आज जो तो तो मैं सारा कुछ कवर कर दूंगा ओ चीज पांज या छे दिन चाल दिये तो यह तो बाद फेर आपने नॉर्मल रुटीन ते आ जाने दर उद्धर जाना शुरू कर दने अपना टाइम बेस्ट करना शुरू कर दने है तो एमें ना करियो हुन थो अनू की करना चाहिद है देखो हुन थो अड़कोल है का इनफ टाइम ते तुसे अपने त्यारी श आपिक्स देखो सारा कुछ देखो ते अपनी वधिया तरी के नल पड़ा ही स्टार्ट करो ओकी तेनाली खोर्चीज भी मैं दसना चाननी है नाप तसील दार लई फुल फ्लेज तेड़ा कोर्स है और भी अवेलेबल है तुसे ओ कोर्स भी परचेस कार साग देओ तो फुल कोल एक A-V option है तुसे self study भी कार साग दो या फिर कोर्स चो भी study कार साग देओ ओके सो दोनों options अवेलेबल है हुन तुसे अपनी study करना start करो और study दे दरान जोदो थोड़े एक-दो subjects complete होगे अपने एक target बनाओ पहलागा कि तुसे मिन्ने दे विच पुरा syllabus complete करना है किसे भी हालत दे विच ठीक है अपनी पुरी strategy बनाओ पढ़ां दी ते अपनी पढ़ाईनू start करो ठीक है हुन्ड़ी ए चीज है थोड़े ए exam चवे काम आओगी अगे future चवे काम आओगी सो बजाए कि अपना time waste करन दे तुसे जड़ा अपना time है वो ए सब चिज़ाच यूटिलाइस करो so I hope जो मैं थोनू suggestion देना चांदी सी ओ थोनू समझ आ गया हुगा हुन्थ उसी demotivated नहीं feel करोंगे ते अच्छे तरीके नाल अपनी पढ़ाईनू दुबारा start करोंगे thank you so much मिल दे हैं जल्ले